इस लिंक पर क्लिक मत करना, वरना आपके साथ हो जाएगा बहुत बड़ा Fraud. मगर कैसे, आज इस सवाल का हम आपको जवाब देंगे। आज हम बात करेंगे आपके smartphone सिम की और इससे होने वाले Fraud की, जिसे सिम स्वैपिंग कहते हैं। आपके सिम का डुप्लीकेट सिम बनाकर ऐसे कई सारे काम किए जाते हैं जिस पर आपको यकीन नहीं होगा, यानी कि आपको भनक भी नहीं होगी और आपके साथ Fraud हो जाएगा। अब ये होगा कैसे और इससे बचना कैसे है, ये सब हम आपको आज बताएंगे। सिम स्वैपिंग क्या होती है, आसान शब्दों में समझे तो इसे कहते हैं सिम की अदला बदली। आज भी सिम की अदला बदली धड़ल्ले से हो रही है और इससे अनगिनत फर्जीवाड़े होते ही रहते हैं। पहले ये समझ लेते हैं कि ये होता कैसे है और फिर बताएंगे कि इससे आपको बचना कैसे है। दरअसल आपको लगेगा कि साइबर ठगों को आखिर सिम की ज़रूरत ही क्या पड़ती होगी। इसका बड़ा ही आसान सा जवाब है टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन, यानी कि टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को बाईपास करने के लिए और ओटीपी के लिए। अब तो ये जग जाहिर है कि टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन कितना ज़रूरी है। कई सारे ऐप्स ने तो इसे मैंडेटरी तक कर दिया है, जैसे कि फेसबुक। और ये हम आपसे कहेंगे कि आप भी अपने सभी ऐप पर इसे इनेबल कर लीजिए। चलिए अब ये जान लेते हैं कि ये होता कैसे है। तो इसके लिए अपराधियों को चाहिए आपसे जुड़ी आपकी कुछ निजी जानकारी, जैसे कि आपका नाम, आईडी, फ़ोन नंबर, और ये मिलेगा कहाँ से, तो ये सब आप देते हैं। जी हाँ, अब आप कहेंगे कि ये कैसे हो सकता है, तो बिना देखे किसी भी वेबसाइट पर विजिट कर जाना, कैमरे का एक्सेस दे देना, तब आपकी निजी जानकारी जो है ऐसे ही चोरी हो जाती है और ये एक कड़वा सच है। अब आपको लगता है कि आपकी लापरवाही की वजह से आपका डेटा सेफ है, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी है, क्योंकि अपराधी डेटा चोर हैं, तो कहीं ना कहीं से उसे आपकी जानकारी मिल ही जाती है। आपकी जानकारी चोरी होने का सबसे ताज़ा उदाहरण है ये जो लोन ऐप्स मार्केट में अभी देखने को मिल रहे हैं। एक बार आपकी जानकारी इनकी हाथ लग गई तो फिर डुप्लीकेट सिम मिलना कुछ मुश्किल नहीं है। ऑनलाइन ई सिम का जुगाड़ या फिर सीधे-सीधे स्टोर से। अब आपका सवाल हुआ कि सीधे-सीधे स्टोर से कैसे मिलती है, तो ज़रा अपने कान और आंख खोलिए। आपको कई ऐसे स्टोर मिलेंगे जहां वहां बैठे लोगों के लापरवाही के हजार किस्से आम होते हैं। सिम तो मिल गई, अब होता है यहाँ से असली खेल शुरू। इससे कैसे बचना है हम आपको बताते हैं। आपके मन में एक और सवाल आएगा कि महज एक ओटीपी से क्या हो सकता है, तो जान लीजिए कि सिम में आपके तमाम डेटा मौजूद होते हैं, क्योंकि सारा लेन देन वहीं से होता है। सिम का पूरा नाम ही सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल है, इसलिए तेज तरार साइबर अपराधियों के लिए यह चुटकियों का काम होता है। तो ऐसे में हमारे पास एक ही रास्ता बचता है कि समय रहते सतर्क हुआ जाए।
सबसे पहले जब भी कोई नई सिम किसी दूसरे smartphone में इंसर्ट होती है तो आपकी सिम से नेटवर्क उड़ जाता है। ये सबसे बड़ा अलर्ट है। खराब से खराब कंडीशन में भी भले ही नेटवर्क कम ही क्यों ना हो, होता ज़रूर है। मोबाइल में नेटवर्क नहीं आ रहा तो यह आपके लिए खतरे की घंटी है। जितनी जल्दी हो सके अपने नेटवर्क ऑपरेटर से बात करें, अपने सभी अकाउंट ब्लॉक करवाइए। जी हाँ, आप घंटों वाईफाई में बैठे मज़े ले रहे हैं और उधर आपके साथ कांड हो जाता है। अगर आपको सोशल मीडिया पर कुछ ऐसे एक्टिविटीज़ दिख रहे हैं जिसका आपसे कोई लेना देना नहीं है, जैसे कि फॉलोअर बढ़ रहे हैं, घट रहे हैं, या फिर कुछ कुछ भी ऐसा पोस्ट जिसे देखकर आपको कोई शक हो रहा है, तो समझदार हो जाइए यहीं से। कभी भी वो वेबसाइट ही विजिट करें जहां एच टी टी पी और एच टी टी पी एस से स्टार्ट होती हो। वेबसाइट के बाएं कोने में अगर ताला नहीं दिखे, जिसे पैडलॉक कहते हैं, तो उस वेबसाइट को ओपन बिल्कुल भी ना करें। सबसे ज़रूरी बात, हमेशा सावधान रहिए क्योंकि अपराधी मानने वाले नहीं हैं। आज के लिए बस इतना ही। बने रहिए News World India के साथ।